दोस्तों आपने आज तक ट्रेन में कई बार सफर किया होगा पर आज से पहले आपने इनके जैसी ट्रेन पहले कभी नहीं देखा होगा जो आपको चोका देगी इसलिए वीडियो को लाज तक जरूर देखना अंडर वाटर रेलवे दुबई इस समय कुछ ऐसा सोच रही है जिसके बारे में किसी ने भी नहीं सोचा जो ट्रांस्पोर्टेशन की दुनिया में रिवोल्यूशन लाना चाती है आने वाले कुछ समय में दुबई पानी के अंदर रेलवे बना देगा ताकि ट्रेन पानी से होते हुए डेश्टिनेशन पर पहुँच जाए जिसमें सफर करने के लिए लोगों को काफी एकसाइटमेंट है दुबई ऐसा करने वाली दुनिया का पहला देश बन जाएगा सोनन मोनो रेल ये टेकनोलोजी का बैतरीन उदारन है जो ट्रेक के उपर नहीं बलकि ट्रेक के नीचे चलती है जो दिखने में काफी खुबसुरत नजारा है इसके ट्रेक को इस तरह से डिजाइन किया गया है जिसे आप इस ट्रेन को किसी भी पतली गलियों पहाडों या फिर ऐसी जगे तक ले जा सकते हो जहां नॉर्मल ट्रेन नहीं जा सकती इस ट्रेन में सफर करना एक अलग एसास देता है जे आर मेग लेव इस ट्रेन का नाम वर्ल्ड रिकोर्ड में इसलिए दर्ज है क्योंकि ये दुनिया की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है जिसने सिर और यात्रा की दूरी को देखा जा सकता है इस ट्रेन का इंटीरियल बिल्कुल हवाई जाज जैसा डिजाइन किया गया है दग्हान ये ओस्ट्रेलिया की सबसे लंबी पेसेंजर ट्रेन है जिसे 2004 में बनाया गया जो अमील लोगों के लिए ही बनाई गई है ये किसी होटल रूम से कम नहीं लगती इस ट्रेन की लंबाई 106 में मिटर है जब भी ये ट्रेन किसी फाटक से ओकर गुजरती है तो वहाँ खड़े लोगों को लगबग 20 मिनट तक वेट करना होता है ये ट्रेन 54 गंटे में 2090 किलो मिटर ट्रेवल करती है वर्चुल ट्रेन सडकों पर विकल को चलते हुए तो हम रोज देखते हैं पर ये एक एसी ट्रेन है जो ट्रेक पर नहीं बलकि सडकों पर चलती हुए नजर आईगी जिसे चायना के जुजाओ सिटी में चलाया जाएगा इस ट्रेन में लिथियम बेटरी लगाई जाईगी जो 10 मिनट में चा नीचे एक लाल बटने उस पर क्लिक कीजिये और सब्सक्राइब कीजिये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लीज सब्सक्राइब करना न भूले